तो दोस्तों जैसे कि आप देख सकते हैं मेरे फ़ोन में दो व्हाट्सअप और दो टेलीग्राम है। आप भी अपने मोबाइल में दो व्हाट्सअप को चला सकते हैं। देखिए कोई थर्ड पार्टी एप्लीकेशन नहीं है, ओरिजिनल वाला व्हाट्सअप है, ठीक है। मतलब आप कोई भी एप्लीकेशन जो आपके फ़ोन में है उसका आप clone बना सकते हैं बहुत ही आसानी से। इसके लिए कोई भी थर्ड पार्टी एप्लीकेशन इंस्टॉल करने की ज़रूरत नहीं है। मान लीजिए आपको जो है दो व्हाट्सएप की ज़रूरत है तो आप कैसे करेंगे, इसके लिए आप क्या करते हैं, व्हाट्सएप जीबी वगैरह यूज़ कर लेते हैं। देखिए ऐसा नहीं करना, व्हाट्सएप जीबी या फिर व्हाट्सएप एफएम जो भी होता है वो सभी अनसेफ एप्लीकेशन होता है, मतलब अनसेफ व्हाट्सएप होता है। आपका जो प्राइवेसी है वो ग्लिच होता है, कोई प्राइवेट फोटो वीडियो वायरल भी हो सकता है, तो ध्यान से। तो आज मैं आपको बेसिकली यही दिखाऊंगा कि आप अपने मोबाइल में किसी भी एप्लीकेशन का clone आप कैसे बना सकते हो और बहुत ही आसानी से आप उसको यूज़ भी कर सकते हैं। जैसे कि आप देख सकते हैं ये clone वाला एप्लीकेशन को मैंने यूज़ किया और यहाँ पे देख सकते हैं ये काम भी कर रहा है, ठीक है। मैंने इसको खुद ट्राई करके देखा है, तो मैं आज आपको ये दिखाऊंगा। तो इसके लिए सबसे पहले आपको क्या करना, मैं पूरा का पूरा ये क्लोज कर देता हूँ। जैसे कि देख सकते हैं दो टेलीग्राम और दो व्हाट्सएप मेरे पास है अभी, ठीक है। तो अभी हम क्या करेंगे, clone बनाएंगे किसका, चलिए मान लीजिए मैं Facebook का बना लेता हूँ या फिर हम यहाँ पे जो यहाँ पे बिजनेस है हमारा व्हाट्सएप उसका बनाएंगे। इसके लिए क्या करना है, आपको सेटिंग के ऑप्शन में आ जाना है। तो सेटिंग के ऑप्शन में आ जाने के बाद आपको यहाँ पे नीचे की तरफ आना है। आपके फ़ोन में एप्लीकेशन या फिर ऐप्स होके यहाँ पे ऑप्शन आएगा, तो हम हमारे फ़ोन में यहाँ पे ऐप्स आ रहा है, तो ऐप्स के ऊपर क्लिक करेंगे। अभी आप देख सकते हैं यहाँ पे कुछ ऑप्शन, और यहाँ पे आपके फ़ोन में हो सकता है कि app cloner या फिर डुअल ऐप का नाम भी आ सकता है। तो यहाँ पे app cloner मेरे फ़ोन में है, आपके फ़ोन में शायद डुअल कॉल डुअल जो यहाँ पे ऐप है वो आ सकता है, मतलब ऑप्शन का नेम। तो इसके ऊपर हम सिंपली क्लिक कर देंगे। जैसे भी इसके ऊपर क्लिक करेंगे आपके फ़ोन में जो भी सारे एप्लीकेशन है वो सभी आ जाएगा, जैसे कि आप देख सकते हैं। तो अभी जो है मुझे यहाँ पे clone बनाना है, तो कौन से एप्लीकेशन का clone बनाएंगे, देखिए Facebook का भी बना सकते हैं, इंस्टाग्राम का भी बना सकते हैं, फ्लिपकार्ट का भी बना सकते हैं। सभी एप्लीकेशन जो भी यहाँ पे एप्लीकेशन है वो सभी का आप यहाँ से आसानी से clone बना सकते हैं। मैं नीचे की तरफ आ जाता हूँ, जो भी सारे एप्लीकेशन है देख सकते हैं यहाँ पे बहुत सारे एप्लीकेशन, तो मैं व्हाट्सएप बिजनेस का जो यहाँ पे clone बनाना चाहता हूँ तो सिंपली इसके ऊपर एक बार क्लिक करेंगे। बिजनेस के ऊपर क्लिक करने के बाद देख सकते हैं यहाँ पे क्रिएट app clone लिखा हुआ आ रहा है और यहाँ पे बस आपको इसको अलाउ कर देना है। जैसे आप ऑन कर देंगे देखेंगे यहाँ पे थोड़ा सा लिखा हुआ आएगा क्रिएटिंग app clone, तो आपका clone यहाँ पे हो गया है, ठीक है। अभी इसका नाम भी आप चेंज कर सकते हैं, जैसे कि यहाँ पे व्हाट्सएप बिजनेस clone लिखा हुआ आ रहा है, इसका नाम भी आप चेंज कर सकते हैं, ठीक है। तो जैसे कि मैं यहाँ पे MOBILE INFO कर देता हूँ, MOBILE INFO, चलिए MOBILE INFO मैं यहाँ पे कर दिया, सेव कर दिया। अभी ये जो एप्लीकेशन आएगा ना MOBILE INFO नाम से आएगा, वो कहाँ पे आपको मिलेगा, सिंपली आपको आ जाना है और आपका यहाँ पे आपका जो होम पेज है इसमें आपको आ जाना है। इसमें आने के बाद आपको थोड़ा सा नीचे की तरफ आ जाना है।
ठीक है। तो आप देखेंगे यहाँ पे आपका आ जाएगा। आप देख सकते हैं यहाँ पे व्हाट्सएप बिजनेस के पास ही मुझे यहाँ पे MOBILE INFO जो एप्लीकेशन यहाँ पे आ गया। तो इसको हम यहाँ पे ड्रैग करके सीधा यहाँ पे ला सकते हैं, देख सकते हैं। तो हमारा दो व्हाट्सएप बिजनेस यहाँ पे बनके तैयार हो गया है। इसी तरीके से आप सभी एप्लीकेशन को यूज़ कर सकते हैं। सेम प्रोसेस है जैसे कि मैंने आपको दिखाया, सेम तरीका है। यहाँ पे आपके ऑप्शन में आ जाना है, ऐप के ऑप्शन में app clone या फिर डुअल ऐप का ऑप्शन आपको मिल जाएगा, उसके बाद आ जाना है और यहाँ पे आके आपको एप्लीकेशन मतलब जो भी एप्लीकेशन का clone आपको बनाना है उसको यहाँ पे ऑन कर देना है। जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे टेलीग्राम ऑन है, व्हाट्सअप ऑन है, Facebook का करना चाहते हो तो Facebook का भी कर सकते हैं। यहाँ पे बस आपको यहाँ पे अलाउ कर देना है, आपका यहाँ पे clone बन के तैयार हो जाता है। तो आपने देख लिया कितना आसान है किसी भी एप्लीकेशन का clone बनाना। इसके लिए थर्ड पार्टी एप्लीकेशन के यूज़ करने की कोई भी ज़रूरत नहीं है। इसको यूज़ करने में कोई भी प्रॉब्लम होता है तो आप कमेंट करेंगे, मैं आपको ज़रूर हेल्प करूंगा। वीडियो अगर थोड़ा सा भी अच्छा लगा तो वीडियो को आप ज़रूर लाइक कर दें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें। Thanks for watching.